हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका KB electrical maintenance YouTube channel पर। दोस्तों, आज जो हम आपके लिए वीडियो लेके आए हैं उसमें हम आपको बताने वाले हैं कि जो बड़े-बड़े solar plant होते हैं उसको कैसे इंस्टॉल किया जाता है। अभी तक जो हम वीडियो लेके आ रहे थे उसमें हम आपको बताते थे कि जो solar plant में कोई फॉल्ट आ जाता है तो उसको कैसे मेंटेनेंस किया जाता है। लेकिन ये जो वीडियो है सभी दोस्तों को समझ नहीं आ रही थी, क्योंकि उन्हें पहले से पता नहीं था कि solar plant में कैसे वर्क होता है, उसको कैसे इंस्टॉल किया जाता है। मान लीजिए solar plant की उन्हें बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है। ये वीडियो उन्हीं दोस्तों को पसंद आ रही थी जो कि solar plant में पहले से काम कर रहे हैं या उसके बारे में बहुत कुछ जानकारी रखते हैं। तो ये वीडियो उन्हीं के लिए है जो सोलर के लिए बिल्कुल कुछ भी नहीं जानते, उसका सोलर का ये भी नहीं जानते, कभी देखा भी नहीं है, तो वो भी इसको सीख सकते हैं। तो हम आपको बिल्कुल बेसिक तरीके से, बिल्कुल स्टार्टिंग से सोलर सीरीज़ लेके आने वाले हैं। सोलर की जो वीडियो है वो लेके आने वाले हैं, जिसमें हम हर एक टॉपिक पर एक छोटी-छोटी वीडियो ला के देंगे, जिससे आपको देखने में भी आसानी होगी और उसको समझने में भी बहुत आसानी होगी। इससे पहले ऐसी कोई वीडियो अभी लेके नहीं आए जो कि solar plant के इंस्टॉलेशन से लेके हो। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो सकती है, क्योंकि कई दोस्त चाहते हैं solar plant में काम करना, उसके बारे में बहुत कुछ जानना चाहते हैं, लेकिन जिस तरह से वो जानना चाहते हैं उन्हें उस तरह का जो यूट्यूब पे मटेरियल नहीं मिल पाता है। इसीलिए हमने सोचा है हम इस प्लांट के बारे में आपको बिल्कुल स्टार्टिंग से बताएंगे। जैसे इसका जो ड्राइंग है वो डाटा पहले कैसे बनाया जाता है, उसके बाद जो स्ट्रक्चर है उसको कैसे माउंट किया जाता है, और जो स्ट्रक्चर है उस पर जो मॉड्यूल है, सोलर मॉड्यूल है, उसको कैसे लगाया जाता है। फिर उसको लगाने के बाद जो सोलर मॉड्यूल हैं उसके कनेक्शन किस प्रकार किए जाते हैं, सीरीज़ में किए जाते हैं या पैरेलल में किए जाते हैं। फिर कनेक्शन करने के बाद हम उसको सप्लाई कहाँ देते हैं और क्या है जो हमारे जो मॉड्यूल को वो मॉनिटर करता है। उसके बाद जो हमारी डीसी सप्लाई होती है उसको हम एसी में कैसे कन्वर्ट करते हैं। फिर एसी में कन्वर्ट करने के बाद हम जनरेशन वोल्टेज जो कि 11 केवी होता है उसको कैसे पाते हैं। तो ये सारी जानकारी आपको देंगे। और इसमें अर्थिंग किस प्रकार की की जाती है, क्यों की जाती है, और जो केबल है वो किस प्रकार अंडरग्राउंड डाली जाती है, और जो स्ट्रिंग होती है वो क्या होती है, एसएमबी क्या होती है,
और कैसे पता लगाया जाता है कि जो हमारे सोलर प्लेटें जितनी भी हमने लगाई हैं वो सब काम कर रही हैं या कोई इसमें ख़राब तो नहीं है। सब कुछ आपको मल्टीमीटर के द्वारा कैसे चेक किया जाता है, सब कुछ चेक करके अर्थिंग को कैसे चेक किया जाता है, सब एक एक चीज़ हम आपको करके दिखाएंगे। कैसे हम केबल्स के कनेक्शन करते हैं, कहाँ कहाँ हमें इसके कनेक्शन करने पड़ते हैं, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है जो आगे हमारी वीडियो आने वाली है।
हम जिस प्लांट के बारे में बताने वाले हैं वो एक 2.5 मेगावाट का solar plant है, जिसका हम आपको सारा डाटा देंगे स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक।
और जो solar plant है वो ना तो ज़्यादा छोटा है और ना इसको ज़्यादा बड़ा कह सकते हैं, क्योंकि अभी जो प्लांट है वो बहुत बड़े बड़े प्लांट लगाए जा रहे हैं, हज़ारों मेगावाट में लगाए जा रहे हैं। तो एक अगर आपने इस प्लांट को सीख लिया तो मान लीजिए आपने सारे प्लांट की जानकारी आपको हो गई, क्योंकि जो बड़े प्लांट भी लगाए जाते हैं वो भी इसी तरह छोटे छोटे प्लांट लगा के एक बड़ा प्लांट लगाया जाता है। तो इसको समझना बहुत ज़रूरी है। अगर आप समझ लेंगे तो आप कहीं भी जाके कोई भी प्लांट हो तो आप उसकी सारी जानकारी आप खुद देख के बता सकते हैं कि ये किस तरह इंस्टॉल हुआ है। तो हम आपको वही बताने वाले हैं। दोस्तों, अगर मान लीजिए हमें एक हंड्रेड मेगावाट का प्लांट लगाना है तो हम क्या करते हैं, उसमें या 2.5 मेगावाट के 40 प्लांट लगा लें छोटे छोटे करके, या हम 5 मेगावाट के 20 प्लांट भी लगा सकते हैं, साढ़े सात मेगावाट का भी प्लांट लगा सकते हैं। तो मान लीजिए हमने पाँच पाँच मेगावाट के 20 प्लांट लगाए, तो हमने वहाँ पर एक छोटा छोटा सब स्टेशन बनाया जहाँ पर सारे इक्विपमेंट लगे होंगे और वहाँ पर एक 11 केवी का ट्रांसफार्मर भी लगा होगा जो कि जन 11 केवी आउटपुट निकालेगा। फिर उसके बाद क्या करते हैं, एक बड़ा सब स्टेशन बनाया जाता है जो सभी प्लांट हैं उनके बीच में, कि वहाँ पर सब सभी जगह के जो केबल है वहाँ तक पहुँच जाए, सप्लाई वहाँ तक पहुँचने में आसानी हो, किसी को दूर नहीं पड़े, तो सभी के बीच में बनाया जाता है बड़ा प्लांट। फिर क्या करते हैं, जो 20 हमने प्लांट लगाए हैं तो हम उसमें 20 बीसीबी लगाएंगे जो कि पैरेलल में कनेक्ट होंगे बस बार की सहायता से। फिर क्या करेंगे, जो 20 प्लांट लगाए हुए हैं उन सभी को हम सप्लाई ले जाके 11 के वी जो जनरेशन सप्लाई होती है, 11 के वी सप्लाई सारे ब्रेकर में देंगे और उसके बाद जो उसकी ब्रेकर्स की आउटपुट सप्लाई जाएगी वो हमारी मेन जनरेशन होगी, वो कि हमारे जो 100 मेगावाट का प्लांट है वो सारी जनरेशन एक जगह हो जाएगी। उसके बाद हम उसको ट्रांसफार्मर की सहायता इससे स्टेप अप करके जितनी भी हमारी ट्रांसमिशन लाइन है उतने तक हम उसको ले जा सकते हैं। तो इसी प्रकार लगाए जाते हैं, एक छोटे प्लांट से ही लगाए जाते हैं, क्योंकि अगर हम एक बड़ा प्लांट ही लगाएं तो जो हमारे इक्विपमेंट लगे होते हैं छोटे-छोटे अभी, तो उनका साइज़ बहुत बड़ा हो जाएगा। तो इतना बड़ा साइज़ हो जाएगा कि हम उसको कहीं सेटअप भी नहीं कर सकते। तो इसीलिए हमें एक छोटे-छोटे प्लांट लगाना पड़ता है, उसके बाद हम एक बड़ा प्लांट बना लेते हैं। तो अगर आपने इस प्लांट को समझ लिया तो समझ लीजिए आपको सारे प्लांट की जानकारी हो गई है। और अभी तो भारत में जो फ्लोटिंग टाइप सोलर है उसका भी चलन आ गया है। कई कई जगह बड़े-बड़े प्लांट लगाए जा रहे हैं, जो कि जहाँ जहाँ बड़े-बड़े डैम होते हैं वहाँ पर जो पानी भरा हुआ होता है तो उस पानी पर भी प्लेटों को लगा के, मॉड्यूल को लगा के वहाँ पर भी यूनिट को जनरेट किया जा रहा है, लाइट को बनाया जा रहा है। तो इन सभी चीज़ को देखने के लिए आप हमारे channel K B electrical maintenance को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हम कोई वीडियो अपलोड करें इसका, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। अगर हमें आपसे इस वीडियो पर रिस्पॉन्स अच्छा मिला तो हम क्या करेंगे, जो बड़े-बड़े प्लांट हैं वहाँ पर जाके भी आपको इसका डाटा प्रोवाइड करेंगे और जो फ्लोटिंग टाइप प्लांट लगाए जा रहे हैं वहाँ का भी डाटा आपको प्रोवाइड करेंगे, अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा होता है तो। अब हमारा जो वीडियो है वो कुछ ही दिन में आपको फर्स्ट वीडियो मिल जाएगा इस प्लांट का, तो इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें, क्योंकि जब भी कोई वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए।